Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 2 से example 9 और 10 करेंगे इस वीडियो में। दोनों एग्जाम्पल्स आपके remainder theorem के ऊपर बेस्ड हैं। example 9 पढ़ते हैं। Find the remainder when x four plus x cube minus two x square plus x plus one is divided by x minus one. अगर इस पॉलिनोमियल को इस पॉलिनोमियल से डिवाइड किया जाए तो फिर रिमाइंडर क्या होगा। अब रिमाइंडर पता करने के लिए हम यहाँ पे इसको डिवाइड नहीं करेंगे, हम यहाँ पे remainder theorem का यूज करेंगे। और remainder theorem का यूज करने के लिए जो डिवाइजर होता है ना, पहले हम उसको उठाते हैं। जैसे यहाँ डिवाइड करना है x माइनस वन से, तो ये डिवाइजर हो गया। इस डिवाइजर को लेकर और इसमें से जीरो पता करेंगे तो x minus one is equal to ये हम जीरो के बराबर रखेंगे, तो यहाँ से x की वैल्यू आएगी, ये वन आ जाएगा, x is equal to one. तो ये जीरो है। अब ये जो जीरो आया है, ये जो वेरिएबल की वैल्यू यहाँ पे आई है वन, हम इसे इस पॉलिनोमियल में पुट कर देंगे जिसे हमको डिवाइड करना है। यहाँ पे जहाँ जहाँ पे x है वहाँ वहाँ पे x की जगह पे वन पुट कर देंगे और वही होगा आपका रिमाइंडर। जब सिंप्लीफाई कर देंगे तो रिमाइंडर ही आएगा। तो लेट सपोज जैसे इस पॉलिनोमियल को मैं px मान रहा हूँ, तो ये px है x four plus x cube minus two x square plus x plus one. तो यहाँ x की जगह पे मेरे को वन पुट करना है, तो यानी वैल्यू मुझे निकालनी है p1 पे। तो ये मैंने x की जगह बनाई, वन पुट किया और इसकी पावर फोर, x की जगह बनाई, वन पुट किया, पावर थ्री, माइनस ये टू, ये x की जगह बनाई, वन पुट किया, पावर टू, प्लस ये x की जगह बनाई, वन पुट किया, प्लस और ये वन। सिंप्लीफाई कर लेते हैं। वन की पावर फोर वन ही आएगा आंसर, वन की पावर थ्री आंसर वन ही आएगा, ये माइनस टू और वन का स्क्वायर वन ही होगा, तो यानी वन टू ज़ार टू और ये माइनस, तो माइनस का टू ही होगा, प्लस का वन और आगे भी प्लस का वन। प्लस प्लस के नंबर देखें यहाँ पे तो plus one plus one plus one plus one चार है, तो फोर हो गया प्लस का, और माइनस का ये एक ही नंबर है माइनस टू। ये प्लस और माइनस सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, फोर में से टू गया तो टू आ गया और ये प्लस का टू है, तो ये जो आया है टू, यही आपका रिमाइंडर है और यही होती है remainder theorem, जिससे डिवाइड करते हैं, यानी जो डिवाइजर होता है उसमें से पहले ज़ीरो निकालते हैं और जो वेरिएबल की वैल्यू आती है उसे उस पॉलिनोमियल में पुट कर देते हैं जिसको डिवाइड किया जा रहा है, यानी कि जो डिविडेंड होता है। बस जो भी सिंप्लीफाई करके आता है वो आपका रिमाइंडर ही होता है। तो देयरफॉर remainder आएगा टू। अब एग्जाम्पल नंबर टेन देखते हैं, वहां पे भी इसी का यूज करना है। example 10 में कहता है check whether the polynomial Q T, और ये पॉलिनोमियल दे रखा है four t cube plus four t square minus t minus one is a multiple of two t plus one. अब यह क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको इनडायरेक्ट दे रखी है, डायरेक्ट नहीं दे रखा कि आपको रिमाइंडर निकालना है। आपसे ये पूछा है, ये एक पॉलिनोमियल दे रखा है क्यू टी, ये पूछा है कि क्या ये इसका मल्टीपल है टू टी प्लस वन का। अब मल्टीपल का कॉन्सेप्ट ही समझ लीजिए पहले। मल्टीपल आपको पता होता है कि जैसे टू के वो मल्टीपल्स हैं जो टू के टेबल में आते हैं। टू के टेबल में टू आता है, फोर आता है, सिक्स आता है, एट आता है, टेन आता है। तो मल्टीपल जो होता है वो अपने उस नंबर से पूरा डिवाइड हो जाता है। जैसे मैं सिक्स को उठाऊं और यहां पे ये टू है, तो टू का मल्टीपल सिक्स है, तो जब मैं डिवाइड करूंगा ना इस सिक्स को टू से, तो रिमाइंडर जीरो आएगा, टू थ्री जार सिक्स। हर बार ऐसा ही होगा, मैं कोई भी मल्टीपल उठा लूंगा और उस नंबर से डिवाइड करूंगा जिसका वो मल्टीपल है, तो हमेशा ही रिमाइंडर जीरो आएगा। इसी कॉन्सेप्ट को आपको समझना है। अब यहां पे भी हमें रिमाइंडर ही पता करना है पहले कि ये जो आपको दे रखा है क्यू टी, और यहां पे जिसको पूछा है कि क्या ये टू टी प्लस वन का मल्टीपल है ये, तो यहां हम डिवाइड ही तो करेंगे। मतलब एक तरह से समझे कि डिवाइड करके तो पता चलेगा। अगर हम इस पॉलिनोमियल को इससे डिवाइड करें और रिमाइंडर अगर जीरो आ जाए तो फिर ये इसका मल्टीपल होगा, और जीरो अगर ना आए तो फिर मल्टीपल नहीं होगा। मतलब सारा जो हमारा बेस है वो इस बात पे टिका है कि रिमाइंडर कितना आएगा। तो बेसिकली हमें रिमाइंडर ही तो निकालना है, तो remainder theorem से हम रिमाइंडर निकाल लेंगे। तो यहाँ ऐसे ही करेंगे जैसे example 9 में किया है। ये है हमारा यहाँ पे डिवाइजर, क्योंकि इसके मल्टीपल की बात कर रहा है तो इसे हम डिवाइजर मानेंगे टू टी प्लस वन, और यहां से जीरो निकालेंगे। जीरो निकलता है इस चीज को जीरो के बराबर रखकर, और वेरिएबल की वैल्यू आएगी यहां से, ये टू टी, ये प्लस का वन पहले इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, अब टी यहाँ पे अकेला छूटेगा तो माइनस वन के पास यहाँ ये टू डिवाइड में चला जाएगा क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई में है। तो टी की वैल्यू आ गई है माइनस वन अपॉन टू और ये है जीरो। बस ये जो टी की वैल्यू आई है, अब इस टी की वैल्यू को इस क्यू टी पॉलिनोमियल में भर देंगे, जो सिंप्लीफाई करके आएगा वहां से हमें पहले रिमाइंडर पता चलेगा। पुट कर लेते हैं, तो मैं निकाल रहा हूं यहां पे value q minus one upon two से, ये मेरा क्वेश्चन है, यहाँ पे t की जगह मेरे को माइनस वन अपॉन टू भरना है, तो q की वैल्यू निकालनी है माइनस वन अपॉन टू पे। तो जहां जहां t है वहां पे minus one upon two put करते जाना है। ये फोर हो गया, t की मैंने जगह बनाई माइनस वन अपॉन टू और इसका क्यूब प्लस फोर, t की जगह बनाई माइनस वन अपॉन टू और ये स्क्वायर माइनस, और ये t की जगह बनाई माइनस वन अपॉन टू और आगे माइनस वन लिखा हुआ है। सिंप्लीफाई कर लेते हैं अब इसको। ये फोर हो गया और यहाँ पे माइनस वन बाय टू का क्यूब है, तो minus one by two into minus one by two into minus one by two, one one jar one, one one jar one, ऊपर वन आएगा क्योंकि तीन माइनस है तो साइन माइनस का ही आएगा। टू टू जार फोर, फोर टू जार एट, तो माइनस वन बाय एट आ गया है। आगे यहाँ देखें प्लस और ये फोर, माइनस वन बाय टू का ये स्क्वायर है, यानी दो बार मल्टीप्लाई करना है, तो वन वन ज़ार वन हो गया, माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया और टू टू ज़ार फोर हो गया, तो इसकी वैल्यू वन अपॉन फोर हो गई है। आगे माइनस और माइनस टकरा रहे हैं, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाता है और ये one by two as it is, और आगे माइनस वन लिखा हुआ है। और थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो फोर और एट यहाँ पे कट रहे हैं, फोर वन ज़ार फोर, ये फोर वन ज़ार फोर हो गया और ये फोर टू ज़ार एट हो गया। तो ऊपर वन वन ज़ार वन और ये माइनस है तो माइनस वन और नीचे सिर्फ ये टू। अगले में फोर और ये फोर ये कट रहे हैं, ऊपर नीचे हैं, फोर वन ज़ार फोर, फोर वन ज़ार फोर, तो वन वन ज़ार वन और ये प्लस है तो प्लस का वन, नीचे भी वन है, लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। आगे plus one by two, plus one by two और आगे ये माइनस का वन। अब यहाँ मुझको ये कटते हुए दिखाई दे रहे हैं, मुझे सेम सेम वैल्यूज दिख रही हैं और नेगेटिव पॉजिटिव में दिखाई दे रही हैं। माइनस वन बाय टू है, प्लस वन बाय टू है तो कैंसिल हो गया, प्लस वन और माइनस वन तो कैंसिल हो गया, वन में से वन गया तो जीरो और वन बाय टू में से वन बाय टू गया तो जीरो, तो आंसर आ गया जीरो। यानी इसकी जो वैल्यू आई है ये जीरो आ गई है। और ये क्या है, यही तो रिमाइंडर है, हम रिमाइंडर ही तो निकाल रहे हैं remainder theorem से, तो ये आ गया है रिमाइंडर। अब मैंने यहाँ पे आपको समझा ही दिया था कि अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो इट मीन्स कि ये इसका, ये जो अंदर है ये बाहर वाले का मल्टीपल होता है। तो यहाँ पे ये बात बिल्कुल ठीक है, ये जो क्यूटी पॉलिनोमियल है ना ये इसका मल्टीपल है। थोड़ा लैंग्वेज में लिख देते हैं अब इसको, तो यहाँ यस ही लिखना है हमें, yes Q Q T is a multiple of given polynomial Two t plus one. Question खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।